यूपी में सरकारी नौक्री तलाश कर रहे यूबाओ के लिए बड़ी खुश खबरी है योगी सरकार नमामी गंगे और ग्रामिन जलपूर्ती विभाग में इंजिनियर्स की भर्ती कर रही है अभियर्टियों को नौक्री के लिए ज्यादा इंतजार भी नहीं करना होगा क्योंकि दोनों विभागों में भटी शुरू हो चुकी है और जल्द ही न्यूक्ती भी की जाएगी बताया जा रहा है कि इन विभागों में 600 पदों पर न्यूक्तिया की जाएगी जो कॉंट्रिक बेस पर होगी जिन में 30,000 रुपे प्रती माह सेलरी होगी नौक्री के लिए पहले लिखित परिक्षा होगी और उसके बाद इंटर्व्यू होगा जिन वागों को नौक्री दी जाएगी वो जूनियर इंजिनेर के पद पर न्यूक्ति किये जाएगे जिन वागों के पास सिविल और मेकेनिकल में डिगरी है वो इन पदों के लिए अपलाय कर सकते हैं विभाग की और से कम्प्यूटर आधारित भर्ती प्रक्रिया के साथ 15 दिन में सफल अभ्यूर्तियों को नूक्ति पत्र भी दे दिया जाएगा क्यूकि जूनियर इंजिनेर्स को भर्ती के तुरंत बाद विभाग में तनाती करने की तयारी है बताया जारा है कि नमामी गंगे और ब्रामिन जलापूर्ती विभाग में 525 सिबिल और 75 एलेक्रिकल मेकेनिकल के पदों पर जूनियर इंजिनेरों की भर्ती की जाएगी अभी तक सेवा यूजन पोर्टल में पंजिकरत जूनियर इंजिनेर पद के लिए करीब 8000 लोग आविदन कर चुके हैं वही इलेक्रिकल मेकेनिकल के लिए 2500 से ज्यादा आविदन आ चुके हैं इसलिए जिनिवाओं ने अभी तक अपलाई नहीं किया है वो भी जल्द अपलाई कर सकते हैं